महावीर बजरंगबली हनुमान को हर कलेश और विकार मिटाने वाला बल, बुद्धि तथा विद्या का देवता माना जाता है। इसलिए हनुमान जी के परम भक्त श्री तुलसीदास जी ने hanuman chalisa में ये लिखा था कि बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। इस प्रकार अत्यंत पवित्र श्री hanuman chalisa में बजरंगबली से संबंधित अनेकों ऐसे वाक्य वर्णित हैं जिन्हें अत्यंत चमत्कारिक माना जाता है और इनके निरंतर जाप से हनुमान जी का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। कहते हैं hanuman chalisa को अगर एक बार भी पढ़ा जाए तो उससे स्वयं हनुमान जी आकर्षित होते हैं और भेष बदलकर मिलने आते हैं। लेकिन अगर एक ही दिन में hanuman chalisa का 100 बार पाठ किया जाए तो क्या होगा? क्या हनुमान जी स्वयं मिलने आएंगे? आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हनुमान भक्त हैं तो बजरंगबली कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा। हिंदू ग्रंथों की तरह अन्य ग्रंथों hanuman chalisa को अत्यंत पवित्र माना जाता है। बजरंग बाण सहित अन्य हनुमान स्तुतियों में hanuman chalisa को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। hanuman chalisa की रचना श्री राम और हनुमान जी के परम भक्त तुलसीदास जी ने की थी। तुलसीदास जी ने hanuman chalisa और रामचरितमानस समेत अनेकों भक्ति काव्य लिखे हैं। कहते हैं तुलसीदास जी रोज hanuman chalisa का पाठ किया करते थे और एक दिन उनसे स्वयं हनुमान जी मिलने आए। hanuman chalisa में तुलसीदास जी ने hanuman chalisa में ऐसे वाक्य लिखे जो स्पष्ट रूप से हनुमान जी की छवि को दर्शाते हैं और उन्हें आकर्षित करते हैं। इसलिए कहते हैं जो hanuman chalisa का पाठ करते हैं उन पर स्वयं हनुमान जी अपनी दृष्टि रखते हैं और उनको सारी परेशानियों से मुक्त कर देते हैं। लेकिन जो रोज hanuman chalisa का 100 बार पाठ करते हैं उनसे स्वयं हनुमान जी मिलने आते हैं। भक्त कवि तुलसीदास सहित अनेकों ऐसे हनुमान भक्तों की जानकारी मिलती है जिनको हनुमान जी ने साक्षात आकर दर्शन दिए। तुलसीदास जी ने hanuman chalisa में इस बात का वर्णन किया है कि अगर आप दिन में 100 बार hanuman chalisa का पाठ करते हैं तो आपसे मिलने स्वयं हनुमान जी आएंगे। तुलसीदास जी ने hanuman chalisa में ये लिखा है, jo sat bar path kar koi, छूटे ही बंदी महासुख होई। इसका वाक्य में सत का अर्थ सात नहीं 100 है। अर्थात जो भी hanuman chalisa का 100 बार पाठ करेगा वो हर प्रकार के बंधन से छूटकर महासुख को प्राप्त करेगा। यहाँ महासुख का संबंध धन, वैभव या स्त्री से नहीं है। शास्त्रों में ईश्वर की प्राप्ति को महासुख कहा गया है। इसलिए इस वाक्य में महासुख का वास्तविक अर्थ है ईश्वर से मिलन, यानी जो भी hanuman chalisa का 100 बार पाठ करेगा उसे बजरंगबली दर्शन देंगे। अगर आप hanuman chalisa पढ़ने में किसी भी प्रकार से असमर्थ हैं तो आप जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई वाक्य का भी सौ बार जाप कर सकते हैं। आए दिन अनेकों ऐसे हनुमान भक्तों की कहानियां सुनने को मिलती हैं जिनसे स्वयं हनुमान जी मिलने आए थे, क्योंकि हनुमान जी अपने भक्तों से भेष बदलकर मिलने आते हैं, इसलिए ज्यादातर भक्त उन्हें पहचान ही नहीं पाते और बाद में उन्हें पछतावा होता है। इसलिए आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि आपसे हनुमान जी कहीं भी, कभी भी, किसी भी रूप में मिल सकते हैं। हनुमान जी स्वयं श्री राम के भक्त हैं। अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलते हैं तो आपको श्री राम के प्रति प्रेरित करता है, तो हो सकता है कि वो हनुमान जी ही हो, क्योंकि हनुमान जी स्वयं प्रभु राम के भक्त हैं, इसलिए वे भक्त की व्यथा को अच्छे से समझते हैं और अपने हर एक भक्तों को दर्शन देते हैं। कहते हैं हनुमान जी को बुलाना बड़ा ही आसान है। हनुमान भक्तों में ऐसी अनेकों मान्यताएं प्रचलित हैं जिनके माध्यम से वे हनुमान जी को बड़े आसानी से आकर्षित कर लेते हैं। मात्र hanuman chalisa ही नहीं, बल्कि हनुमान जी को राम कथा, रामलीला और श्री राम स्तुति के माध्यम से ही आकर्षित हो जाते हैं। एक प्रचलित मान्यता के अनुसार जहाँ कभी राम कथा का आयोजन होता है, वहाँ साक्षात हनुमान जी कथा सुनते हैं। इसलिए हनुमान जी की भक्ति को राम जी की भक्ति के माध्यम से भी प्राप्त किया जा सकता है। मथुरा आदि ब्रज के क्षेत्रों में श्री कृष्ण के नाम से पहले राधा का नाम लिया जाता है। मान्यता है राधा के नाम से श्री कृष्ण ज्यादा आकर्षित होते हैं और राधा नाम लेने वाले हर प्राणी का कष्ट हर लेते हैं। ठीक उसी प्रकार श्री राम जी के साथ हनुमान जी की स्तुति की जाए तो न सिर्फ हनुमान जी प्रसन्न होंगे, बल्कि आपको साक्षात दर्शन भी देंगे। इसलिए hanuman chalisa के साथ साथ रामचरितमानस के पाठ को भी अति शुभ माना जाता है तथा मंगलवार और शनिवार के दिन के पाठ को अत्यंत शुभ माना गया है। मात्र hanuman chalisa ही नहीं, बल्कि सनातन धर्म के हर मंत्र में शक्ति है, परंतु इसे आसानी से महसूस करना संभव नहीं होता है, क्योंकि इनके नियम भी होते हैं। मन को शांत और एकाग्र कर सारी सांसारिक वस्तुओं को भूल कर प्रभु का वंदन करना इतना आसान भी नहीं होता। प्राचीन युग में ईश्वर की प्राप्ति हेतु मुनियों और भक्तों को वर्षों लग जाते थे। कहा जाता है राम नाम के उच्चारण से ही मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। अगर बात की जाए hanuman chalisa की, तो इसके 400 बार पाठ करने में शुभ फल मिलता है। भले ही आज की आधुनिकता और कुछ अनेक सुख में लोग धार्मिक बातों को नकारने लगते हैं, लेकिन जीवन में कभी नकारात्मक शक्ति से सामना होने पर धर्म और ईश्वर की शक्ति सहज ही समझ में आ जाती है। ये बात तो हम सब जानते ही हैं कि hanuman chalisa को एक बार पढ़ने में एक से डेढ़ मिनट का समय लगता है। इस प्रकार 400 बार पढ़ने में लगभग 10 घंटे का समय लगेगा। ये करना इतना भी आसान नहीं होता। इसे करना उतना ही कठिन है जितना स्वर्ग को प्राप्त करना। परंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि भक्त भक्ति का प्रयास ना करे। आप सच्चे मन से हनुमान जी की स्तुति करते रहें, एक न एक दिन आपको दर्शन अवश्य देंगे। कहते हैं देवताओं में भगवान शिव के बाद हनुमान जी ही ऐसे देवता हैं जो अपने भक्तों पर जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और सच्चे मन से की गई स्तुति कभी बेकार नहीं जाती। अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि बजरंगबली आप और आपके परिवार पर कृपा करें तो इस वीडियो को शेयर कर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय बजरंगबली।